क्या आपने कभी अमरूद से बहुत ही टेस्टी रेसिपी खाई है? जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको अमरूद की बहुत ही टेस्टी रेसिपी बताने जा रही हूँ, वो भी ठंड के समय में। अक्सर क्या होता है कि गलत जानकारी रहने से हम लोग अमरूद का सेवन बहुत ही कम करते हैं। हम लोग को लगता है कि सर्दी हो जाएँगे, खांसी हो जाएँगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। बहुत ही गलत जानकारी होती है हमें अमरूद के बारे में और इसका पूरा फ़ायदा हम लोग नहीं उठा पाते हैं। तो अगर सही तरीके से अमरूद को खाया जाए तो पुरानी सी पुरानी खांसी और कफ की जो समस्या होती है उससे बिल्कुल ही छुटकारा मिल जाएगा। और इसमें इतने सारे फ़ायदे हैं पेट के लिए तो ये रामबाण होते हैं अमरूद, लेकिन क्या होता है गलत फहमी के कारण इसे नहीं खाया जाता है। तो चलिए आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी अमेजिंग अमरूद की रेसिपी बताने वाली हूँ। इसे क्या होगा, अमरूद से आपको प्यार हो जाएगा और अमरूद खाने से बिल्कुल भी नहीं डरने वाले हैं। तो सबसे पहले इसकी क्या होगा, जो तासीर है उसे हम लोग गर्म करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सरसों तेल का यूज करना है। इसे क्या करना है, पकाने के बाद क्या हो जाते हैं, इसके जो तासीर है वो गर्म हो जाती है और इसके जितने भी सारे फ़ायदे हैं पूरा हमें इसमें अच्छी तरह से मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको ले लेने हैं सरसों तेल और सरसों तेल में हल्के से आपको क्या करने हैं, अमरूद को पका लेने हैं, हल्के से इसे रोस्ट कर लेना है। ये देखिए सरसों तेल में इसे रोस्ट करने से क्या हो जाएँगे, आपकी जो समस्या है सर्दी की, खांसी की और ठंड में जो अमरूद खाने की शिकायत है वो बिल्कुल भी ख़त्म हो जानी है, है। और हल्के से इसे अगर रोस्ट करके आप इसे खाएँ तो भी ये समस्या बिल्कुल ही ख़त्म हो जाने वाली है। तो सबसे पहले आपको ले लेने हैं अमरूद। मैंने ये देखिए कच्चे वाले अमरूद का इस्तेमाल किया है। अमरूद को आपको क्या करना है, बीज से अच्छी तरह से टुकड़े टुकड़े कर देने हैं और इसके जितने भी बीज है, बीज को बिल्कुल भी नहीं लेना है, बीज बिल्कुल भी हटा देने हैं। जितने भी बीज है सभी को हटा देने हैं, क्लियर कर दीजिए चाकू से अच्छी तरह से अमरूद धो के साफ करके। मैं इसमें दो अमरूद का यूज करने वाली हूँ और दोनों को मैंने अच्छी तरह से बीज को निकाल दिया है और सभी को क्लियर कर दिया है। ये देखिए सभी को मैंने कट्स कर लिए हैं, ये दो अमरूद मैंने लिए हैं और दोनों को अच्छी तरह से कट्स करके मैंने डाल दिया है इसमें सरसों के तेल में। जी हाँ दोस्तों, गर्म करके हल्का से आपको रखना है और उसमें आपको डाल देने हैं अमरूद को और अच्छी तरह से भून लेने हैं। अगर आपको सर्दी खांसी से डर लगता है तो, नहीं तो आप ये इसे सरसों के तेल में भी इसे अच्छी तरह से गर्म करके आप इसे खा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको जो सर्दी खांसी की दिक्कत है बिल्कुल भी नहीं होगी और पुराने से पुराने जो कफ होते हैं वो अच्छी तरह से निकल भी जाएंगे। इतनी ये फ़ायदेमंद होती है। तो मैंने सभी सरसों अमरूद को ले लिए हैं। अब चलिए इसके आगे की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए फिर मैंने लिए है पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियाँ डालने से क्या होगा, ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी। और थोड़ा सा मैंने लिया है अदरक, अदरक भी आप डाल दें थोड़ा सा लेके। और इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने दो से तीन हरी मिर्च का यूज किया है। मिर्च मेरे थोड़े तीखे वाले हैं तो मैंने इसमें कम मिर्च का यूज किया है। आप सभी को तोड़ के अच्छी तरह से मिक्स करें और इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए और भी अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैंने यूज किया इसमें धनिया के पत्ते का। आपको भी हल्के से धनिया के पत्ते ले ताकि इसमें कलर आए और हल्का सा टेस्ट और भी बेहतर हो जाए। तो आपको धनिया के पत्ते लेने हैं और उसे भी अच्छी तरह से आप थोड़े थोड़े डंठल को काट ले। ये देखिए टहनी सहित लेना है, टहनी में ही इसका जो मेन स्वाद होता है इसके टहनी में होते हैं। बहुत लोग क्या होता है कि पत्ते लेते हैं और टहनी को छोड़ देते हैं, लेकिन आपको पूरा लेना है, अच्छी तरह से धो के साफ कर ले।
अब चलिए अमरूद को और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें नमक। आपको भी नमक यूज़ करना है और अगर आपके पास काला नमक है तो आप उसे डालें, उससे क्या होगी, सर्दी, खांसी और जो बलगम की शिकायत है वो बिल्कुल भी ख़त्म हो जाने वाली है। और सभी को मैंने डाल दिया है मिक्सर के पोट में। अगर आपके पास सिलवट्टे हैं तो आप सिलवट्टे में भी इसे पीस सकते हैं। और इसे बहुत ही अच्छी तरह से हल्के से पानी आपको डालना है और सरसों के तेल भी अच्छी तरह से हमने डाल दिया है और इसे आपको आपको मिक्सर में एक से दो बार करके इसे बहुत ही अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेना है। ये देखिए फाइन पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है और बहुत ही टेस्टी और अभी से ही बहुत ही अच्छी सी महक आ रही है चटनी की। तो कैसी लगी आज की हमारी ये चटनी की रेसिपी जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है। अगर आप भी गलत फहमी में रहते हैं कि अमरूद की चटनी नहीं बनती है तो आप इसे बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी लगती है और सभी चटनियों से बहुत ही बेस्ट लगती है। अगर आज आपको यह अमरूद की जानकारी काफ़ी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में और हमें इस तरह की ज्ञान वाली वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए ताकि हमें पूरी मालूम हो ये अमरूद के बारे में या कोई भी रेसिपी के बारे में अच्छी तरह से मालूम हो, तभी तो हम लोग उसे रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा खाएँगे और शेयर करेंगे। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी, ये हमें आप कॉमेंट सेक्शन में बताएँ। तब तक के लिए बाय बाय।